Welcome amar sir youtube channel, इस पर आप सबों का स्वागत है। मिशन sbi po 2022 के लिए डिफरेंट टाइप्स के जो मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस हैं उनका अपना इंपॉर्टेंस है। आज मैं RBI grade B officers का मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन ले रहा हूँ। बहुत शानदार है ये caselet का सवाल। आप जानते हैं कि फर्स्ट मैक्रो then micro, इस अप्रोच के साथ हम सॉल्व करते हैं किसी भी caselet di को। आइए हम लोग आगे बढ़ते हैं और इस सुंदर से caselet di को सॉल्व करते हैं। आइए, यूट्यूब पर तो मैं पढ़ा ही रहा हूँ और वो आपको पास भी कराएगा, लेकिन होली के अवसर पर एक ज़बरदस्त डिस्काउंट 50 प्लस 20% का है सारे Courses पर। और जो लोग Test Series जो टॉपिक वाइज होता है नहीं लिए होंगे उनके लिए एक सुनहरा अवसर है। ये एसबीआई का बैच है जो कि शुरू हो रहा है 21 March से। आइए शुरुआत करते हैं आज के इस caselet di की। इंग्लिश हिंदी दोनों में है और इसका पीडीएफ आपको Telegram group amar sir competitive exam पर मिल जाएगा, वहाँ से डाउनलोड करके आप उसकी प्रैक्टिस भी करेंगे। इंग्लिश हिंदी दोनों में है। सबसे पहले आप इंग्लिश में पूरे इन्फॉर्मेशंस को देखिए। मैंने इसको ठीक से इस तरह से लिखा है कि जो इंग्लिश मीडियम के हैं वो इसको एक बार देखेंगे, फिर जो हिंदी मीडियम के हैं वो इसको एक बार देखेंगे। ये पूरा इन्फॉर्मेशन है, लेकिन आप जानते हैं कि आपको क्वेश्चन सॉल्व करने हो, करने हैं और उसके पहले जो इन्फॉर्मेशन है उनको एक जगह सजाना है, एक तरह से डेटा को अरेंज करना है, इसीलिए तो इसे caselet di कहते हैं। और उसके लिए हम लोग दोनों लैंग्वेज में बारी-बारी से एक-एक इंफॉर्मेशन को लेकर के आगे बढ़ेंगे। अप्रोच क्या होगा? तो अप्रोच का जहाँ तक सवाल है, आप शुरू में ही थोड़ा सा एक लाइन पढ़ेंगे कि study the given information carefully and answer the following questions. Data regarding the number of doctors यानी D and engineers E in three colleges A B C is given. तो इतना पढ़ के आपको क्या लगता है कि थ्री कॉलेजेस के संदर्भ में डेटा है, तो थ्री कॉलेजेस या तो कॉलम में होंगे या फिर रो में होंगे, ये स्ट्रक्चर तो पता चलता है। लेकिन फिर college A, college B, college C और कॉलेज ए में ratio of male doctors and male engineers, यानी समझ में आ गया कि डॉक्टर और इंजीनियर के बारे में जो कहा गया था, अगर हम college A, college B, college C इस तरह से डेटा लेते हैं रो में, तो इंजीनियर्स एंड डॉक्टर्स होंगे और मेल फीमेल होंगे।
इतना समझ में आने के बाद हम इन, इन इंफॉर्मेशन को पढ़ते नहीं हैं, टाइम वेस्ट नहीं करते, सीधा सीधा चलते हैं कि ये जो इन्फॉर्मेशन है इसके मुताबिक हमारा ढांचा ऐसा बनेगा। जल्दी बोलिए, आपको ठीक ठीक चीज़ें साफ साफ समझ में आए इसलिए इस तरह से बनाया गया है। ठीक है, क्लियर। तो इसको देखिए, ये इन्फॉर्मेशंस आपने देखे। अब इसके आधार पर हम लोग एक एक करके फिल करेंगे। कॉलेज ए के बारे में यहाँ इंफॉर्मेशन है, ratio of male doctors and female engineers is twelve is to five. तो कॉलेज ए के बारे में कहा जा रहा है क्या, तो male doctors and male engineers twelve is to five है। ठीक है, and the difference between them is 280। तो आपको पता है कि this is 12, this is 5, this is difference and total 17। जल्दी बोलिए, माने बोलेंगे मेल डॉक्टर्स, उसके बाद देखिए male doctors and male engineers, male engineers, male तो कहा ही जा रहा है, डॉक्टर्स इंजीनियर्स मेल तो कहा ही जा रहा है, उनका डिफरेंस और उनका सम ये कहा जा रहा है। ठीक है, ये कहा जा रहा है। तो इसमें से कोई एक वैल्यू, यस 280, इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है कि 7 का मतलब 280, तो भाई 12 का मतलब क्या, ये क्या है, इंटू 40 है ना, तो इंटू 40 होगा 480, ये 200 और यहाँ भी 40, 680। जल्दी बताइए। तो male doctors and male engineers, male doctors and male engineers, तो हमारे कॉलम में मेल फीमेल डॉक्टर का है, मेल फीमेल इंजीनियर का है, तो यहाँ पर इस टोटल का अभी हमको ज़रूरत नहीं। तो एक बात तो तय है कि जो इंफॉर्मेशन आए हैं उसके मुताबिक मेल डॉक्टर्स ए में मेल डॉक्टर्स कितने हैं, 480, इसको हमने लिखा, और मेल इंजीनियर्स कितने हैं, 200, इसको हमने लिखा। जल्दी बताइए, ये तो फिल करेंगे, ये तो क्लियर है। आगे total number of female doctors and female engineers is 300। देखिए फीमेल, अगर हम यहाँ बात करते हैं, मेल के बारे में ऊपर चर्चा थी, फीमेल्स के बारे में नीचे चर्चा है कि डॉक्टर एंड इंजीनियर्स। देखिए डॉक्टर एंड इंजीनियर्स, इनका जो सम है वो क्या है? 300। इसी में ए में बात हो रही है, ए के बारे में बात हो रही है, ये तो तय है। तो एक बात तय है, इस टोटल का सम जो है 680 है, इस टोटल का जो सम है 300 है। देखिए male doctors and male engineers, तो 680 और 300, 980 तो हम तुरंत लिख सकते हैं। टोटल सम तो यहाँ पर 980 है, ये हमें पता है, ये समझे ना। ये, ये टोटल 680 और फीमेल जो दोनों हैं उनका 300, तो हम तुरंत लिख सकते हैं कि 680 और 300, 980, ठीक है। इसके बाद देखिए number of male engineers is 30 more than that of number of female engineers. देखिए इंजीनियर्स हैं, इसमें मेल इंजीनियर्स जो हैं फीमेल इंजीनियर्स से 30 ज़्यादा हैं, तो ये 170 हुए। जल्दी बताइए, ठीक है। इसको हम बोल सकते हैं कि ये 170 हुए। और अगर ये 170 है, टोटल 300 था फीमेल का यहाँ पर, तो हम इसे लिखेंगे 130। हम ये भी लिखेंगे कि ये वाला दोनों का सम कितना होगा, 120 से दे दीजिए 610, यहाँ पर क्या होगा 370। ये हमारा पहला इंफॉर्मेशन है जो कॉलेज ए के बारे में कहा गया और उसको हमने नोट किया। इतने इंफॉर्मेशन हमें पता हैं। क्लियर? आगे बढ़े। अब वो इंफॉर्मेशन यहाँ लिखे हुए हैं, ठीक है, ओके। कॉलेज बी के बारे में जो जो कहा जा रहा है उसको देखेंगे। Sum of the number of male doctors and male engineers, किसमें? कॉलेज बी में। हाँ, male doctors and male engineers is equal to the sum of the number of female doctors and female engineers in college A. ये तो 300 दिया हुआ था ना, female doctors and female engineers 300, 300, जल्दी बोलिए। तो बी में देखिए, ये बी में, बी में जो male doctors and male engineers हैं, मेल डॉक्टर्स प्लस इंजीनियर, इसका जो सम है वो उसके बराबर है, यानी 300 के बराबर। जल्दी बोलिए, ये कहा जा रहा है ratio of the male doctors and male engineers together this and female doctors and female engineers together. तो देखिए बी में ही female doctors plus engineer together, ये रेशियो है six is to seven, this is six, this is seven, तो टोटल 13। जल्दी बताइए, तो ये क्या होगा, ये क्या होगा?
इधर से गौर कीजिए, ये जो है इंटू फिफ्टी है, तो इधर से भी इंटू फिफ्टी होगा, इधर से भी इंटू फिफ्टी होगा, यानी कि ये थ्री फिफ्टी होगा, इधर से सिक्स फिफ्टी होगा। जल्दी बताइए, यानी मेल डॉक्टर्स एंड इंजीनियर्स, और ये तो एक बात तय है कि टोटल सिक्स फिफ्टी होगा, ये बात तय है। इससे ये तो प्रूव हो जा रहा है कि बी में ये टोटल सम यानी चारों का ये जो आता है ये सिक्स फिफ्टी है, ये तो तय हो जा रहा है। जल्दी बोलिए, ये तय हो जा रहा है। लेकिन ग्रुपिंग अलग तरह से, डॉक्टर इंजीनियर का है, मेल डॉक्टर इंजीनियर का है, फीमेल है, यानी हमें अभी इंफॉर्मेशन और चाहिए। ठीक है, clear. Ratio of female doctors and female engineers is two is to three. Female doctors engineers यानी कि फीमेल में डॉक्टर, देखिए फीमेल में डॉक्टर यानी कि फीमेल में डॉक्टर, इसे अगर टू कहें, इसे थ्री कहें तो फाइव टोटल होता है, यानी हम ऐसे बोल सकते हैं कि इसे हम फाइव कहेंगे। फाइव का मतलब थ्री फिफ्टी। देखिए ये क्या है, फाइव का मतलब थ्री फिफ्टी, तो इंटू सेवेंटी, तो ये भी हुआ इंटू सेवेंटी, ये भी हुआ इंटू सेवेंटी। जल्दी बताइए, यानी ये वन फोर्टी और ये टू हंड्रेड टेन। ये इंफॉर्मेशन तो लिखेंगे। बी में गौर कीजिए, बी में फीमेल डॉक्टर वन फोर्टी, दिस इज वन फोर्टी, और बी में ही फीमेल इंजीनियर टू हंड्रेड टेन, यानी कि दिस इज टू हंड्रेड टेन। जल्दी बताइए ये है कि नहीं, इतना पता चलता है कि नहीं जितना हमने पढ़ा उसके आधार पर, ठीक है। लेकिन अभी और चीजें नहीं आ रही आगे। Number of male doctors in college B, यानी कि मेल डॉक्टर ये वाला, this is one third of the number of male engineers in college C. C का तो अभी तक दिया नहीं, सी तो यहां है, आगे मिलेगा। तो सी में जो मेल इंजीनियर्स हैं, ये वाला मेल इंजीनियर्स हैं, ये वाला इसका वन थर्ड है, तो हम इसे थ्री एक्स मान लेते हैं ताकि ये एक्स हो जाए। जल्दी बताइए, बोलेंगे इसको थ्री एक्स मानते हैं ताकि ये एक्स हो जाए। जल्दी बताइए, बोलेंगे कि नहीं? ठीक है, इसके बाद देखिए आगे, हमें जाना पड़ेगा थर्ड कॉलेज सी। लेकिन अभी जो इन्फॉर्मेशंस आए हैं इसको तो हम लोग नोट कर लें। अभी जो इन्फॉर्मेशंस आए हैं, ये एक्स है, ये 140, देखिए ये एक्स है, ये 140 है। हम लोगों को क्या क्या दिया हुआ था, हम लोगों ने क्या क्या निकाला था? Male doctors and male engineers 300 है। देखिए male doctors and male engineers 300 है, यानी कि दिस इज 300 माइनस एक्स होगा ना, male doctors and male engineers. इसको बोलेंगे एक्स प्लस 140, इन दोनों को बोलेंगे 510 माइनस एक्स। जल्दी बताइए, जितना इंफॉर्मेशन कॉलेज बी के बारे में दिया है उसके मुताबिक हम इतना लिख सकते हैं। जल्दी बताइए, लिख सकते हैं कि नहीं, जल्दी बताइए। ठीक है, क्लियर। अब देखिए चलते हैं अगले पेज में और ये इंफॉर्मेशन इतना रहेंगे हमारे पास। ठीक है, कॉलेज सी में क्या-क्या कहा जा रहा है वो देख लीजिए। Number of male engineers is 1.5 times the number of female doctors. रुकिए रुकिए रुकिए, female doctors, female doctors, number of male engineers, male engineers 3x जो है वो नंबर ऑफ फीमेल डॉक्टर्स का 1.5 टाइम्स है। 1.5 का डबल तो ये भी डबल, यानी कि कहने का मतलब ये हुआ कि ये 2x है। जल्दी बताइए, दिस इज 2x होगा, ये 2x है और इसका 1.5 टाइम्स है। Sum of the number of female doctors and female engineers is 550. Female doctors and female engineers ये कह रहा है 550। हम ऐसा लिख सकते हैं कि 2x है तो 550 माइनस 2x, एक तरीका ये। दूसरा, number of female engineers is 70 more than number of female doctor, यानी हम यहां पर डायरेक्ट भी कर सकते हैं। देखिए हम लोग ऐसे भी कर सकते हैं कि फीमेल डॉक्टर्स प्लस इंजीनियर्स, गौर कीजिए इसका सम है 550, एक बात, और फीमेल इंजीनियर्स जो है वो 70 मोर है। फीमेल इंजीनियर्स जो हैं minus doctor is equal to 70।
तो हम लोग जानते हैं इसको सॉल्व करने का तरीका कि इंजीनियर जो है इनको पहले क्या कीजिए, 70 दे दीजिए। वैसे तो x प्लस वाई इतना x माइनस वाई सॉल्व कीजिए, पर वैसे मैं चाहता नहीं। 70 इसके पास ज़्यादा दे देते, तो बाकी क्या बचा, बाकी क्या बचा 480, इसका हाफ 240 इसको दिया और 240 इसको दिया, ये कितना हुआ 310 और ये कितना हुआ 240। जल्दी बताइए। फीमेल इंजीनियर्स सी में, सी में गौर कीजिए, सी में फीमेल इंजीनियर्स 310, this is 310 female engineers. और सी में फीमेल डॉक्टर, फीमेल डॉक्टर 240 हैं, यानी कि this is 2x, this is 240। यहाँ से बहुत सारी चीज़ें निकल जाती हैं, अभी आगे पढ़ना हमें बाकी है, लेकिन आप बताइए मुझे, अगर ये 240 है, 2x का मतलब 240 है, तो इसका माने क्या हुआ कि x इक्वल्स 120, तो ये, ये वैल्यू आया 120, ये वैल्यू आया 260, 120 लेस कीजिए 180, 120 है तो 360, ये वाला हुआ 610, 120 लेस कीजिए तो 390। जल्दी बोलिए होगा कि नहीं 390 इसका वैल्यू यहाँ पर बात करें तो टोटल में। उसके बाद ये, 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 ये वाला वैल्यू, ये जो वैल्यू है ये तो 670 हुआ ना, ठीक है, अभी तक जितना हमने निकाला इसके, इसके मुताबिक। उसके बाद देखिए total number of male doctors and male engineers is 760, male doctors and male engineers, ये अगर 760 है तो 760 माइनस 360 यानी 400, यानी कहने का मतलब ये जो है ये 400 है। जल्दी बोलिए क्योंकि सम जो इतना है, तो इसका मतलब हुआ कि ये 640 हुआ। जल्दी बताइए, इसका मतलब 1410 हुआ होगा ना, ये 640 और ये 670, तो 6 और 1310 हुआ, ठीक है।
सिक्स सेवेंटी और सिक्स फोर्टी, थर्टीन हंड्रेड टेन हुआ। ये टोटल हम लिख भी सकते हैं और नहीं भी लिख सकते, तो चलिए लिख ही देते हैं, कहीं ना कहीं मदद ही करेगा। तो ये वैल्यू अगर हम टोटल लिखते हैं तो ये क्या होगा, सिक्स फोर वन थाउजेंड। ये वैल्यू लिखते हैं तो देखिए ये थ्री एट्टी और वन ट्वेंटी, फाइव हंड्रेड और टेन, फाइव हंड्रेड टेन, फिफ्टीन हंड्रेड टेन। उसी तरह से इसको देखिए, ये वाला ट्वेंटी इसे दे दीजिए, फाइव हंड्रेड फोर्टी टू सेवन हंड्रेड फोर्टी, ठीक है। इधर इसका वैल्यू देखिए, ये सिक्स हंड्रेड नाइन्टी होगा ना, ये सिक्स नाइन्टी, जल्दी बताइए, फोर्टीन हंड्रेड थर्टी। और ये सम चाहे तो कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं, ट्वेंटी नाइन हंड्रेड फोर्टी। इसको इधर से भी कर सकते हैं, इधर से भी कर सकते हैं। देखिए इधर से करना हो तो इसका टेन इसे दे दीजिए, टेन इसे दे दीजिए, फोर्टी बच जाए, बच जाएगा, थर्टीन सिक्स नाइनटीन और टेन, ट्वेंटी नाइन हंड्रेड। क्लियर? ये हमारा जो इन्फॉर्मेशन था जो कि caselet di में होता है उसको हम अरेंज करते हैं, यानी कुल मिलाकर के ये बातें आती हैं जो हमने लिखी है, और ये इन्फॉर्मेशंस आया सबों को करने के बाद, और इसी को लेकर के चलेंगे। पहला सवाल, what is the ratio of, देखिए what is the ratio of the total number of male and female doctors together in college B. B में, कॉलेज बी में बात हो रही है मेल एंड फीमेल डॉक्टर्स, तो ये तो हम लोग लिखे हुए हैं two sixty is to male and female doctors to that in college C, इसी का सिक्स फोर्टी, और ये सी किसके बारे में हो रही है, मेल प्लस फीमेल डॉक्टर्स। ये यानी कहने का मतलब, कहने का मतलब थर्टीन इज टू थर्टी टू, ठीक है, क्लियर। अगला सवाल, second number question, what is the total number of male and female engineers in college A, B and C together? Add करने का फायदा देखिए, मेल एंड फीमेल दोनों इंजीनियर्स, यानी मेल और फीमेल दोनों इंजीनियर्स यहाँ हैं, और उनका सम, सम कितना है देखिए, Total number of male and female engineers in college A B C, तीनों मिला करके मेल एंड फीमेल इंजीनियर्स का मतलब क्या हुआ, ये वाला 1430, यानी कि ये आंसर 1430 कहाँ से आया? अगर हम लोग यहाँ सम नहीं करते तो फिर करते कि भाई ये जो आया है, अगर नहीं करते तो बोलते 370 प्लस 390, क्योंकि इसे तो करते ही, एंड 670, तो हम ऐसे करते, लेकिन हमने सम किया तो उसका बेनिफिट है। Third number question, in another college D, हमारे पास ए बी सी कॉलेज के बारे में बात हो रही है, तो डी के बारे में फिर इंफॉर्मेशन दिए होंगे। डी में बात हो रही है, डी में total number of females is 640, तो ठीक है, फीमेल्स जो है वो, फीमेल्स जो है वो 640 है, ओके, इसमें फीमेल्स 640 हैं, आउट ऑफ विच 25% आर डॉक्टर्स, तो 25% का मतलब हुआ 160, ये डॉक्टर्स हैं, फीमेल डॉक्टर्स। और बाकी अगर हम बात करें, निकालना चाहें तो 480 हो गए फीमेल में, ये डॉक्टर ये इंजीनियर। जरूरी नहीं कि हम लिखें, लेकिन अभी हमें पता है नहीं कि आगे क्या है, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं। And number of male doctors in college, तो भाई मेल जो है, मेल जो है उसमें डॉक्टर होंगे, इंजीनियर होंगे। तो भाई डॉक्टर के बारे में कहा जा रहा है कि twelve and half percent more than that in college C. College C में जो मेल डॉक्टर्स हैं 400, तो देखिए जो 400 हैं इससे ट्वेल्व एंड हाफ परसेंट ज़्यादा, वन एट्थ यानी 50 ज़्यादा, यानी कि ये 450 है। ठीक, पूछा क्या है, what is the total number of doctors in college D, यानी इंजीनियर के बारे में चाहिए नहीं हमको, हमसे पूछा गया दिस एंड दिस, यानी, यानी ये हमें नहीं चाहिए यहाँ पर, ठीक है, यानी 160 प्लस 400, 480, ये डॉक्टर चाहिए ना हमें, ये 450 ये वाला, यानी ये कितना हुआ 610 आंसर। ठीक है, क्लियर।
Fourth number, average number of female doctors in colleges A, B and C is. Average तो निकालने का तरीका अलग होता है, लेकिन जब हमें सम मालूम है, फीमेल डॉक्टर्स का सम मालूम है, तो फिर हम कुछ भी और क्यों करें, तो हम ऐसे क्यों ना करें। नहीं मालूम रहता तो एक अलग बात, तो अलग बात, तब हम लोग गड्ढा डंडा और डिफरेंट जो कॉन्सेप्ट उनका इस्तेमाल करते, लेकिन यहाँ ज़रूरत नहीं है। Fifth number call question, female doctors and engineers together in college C. देखिए female doctors and engineer in together in college C, तो फीमेल डॉक्टर्स एंड इंजीनियर्स का मतलब 240 प्लस 310, 240 प्लस 310 इसके बारे में कहा जा रहा है। दैट मीन्स कि 550 के बारे में कहा जा रहा है। Is approximately what percent less than total male doctors and engineers together in college A, male doctors and engineer 480 and 200, 480 plus 200 यानी कि ये कितना हुआ 680। इसका ये कितना परसेंट इससे ज़्यादा या कम है, तो ये 130 है। 130 मीन्स व्हाट परसेंट, जबकि इसका मतलब 100% होता है। लेकिन एक बात मुझे बताइए, एक बात मुझे बताइए कि 68, इधर देखिए, हम लोग आसानी से बता सकते हैं, अप्रॉक्सीमेटली है कि 68 का मतलब क्या है, 10%, 6.8 का मतलब क्या है, 1%, तो 20%, 136 का मतलब 20%। आप मुझे बताइए इसका जो डिफरेंस है, डिफरेंस है, ये डिफरेंस है, ये करीब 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 19% हुआ कि नहीं? 136 से 6 लेस है, करीब करीब 1% लेस है, हुआ कि नहीं? बिना लिखे ये कर सकते हैं कि नहीं? और इस सेट का लास्ट क्वेश्चन 6 नंबर, कभी कभी 6 क्वेश्चन भी होते हैं, कभी 4 भी होते हैं, लेकिन जनरली 5 होता है। Find the difference between male engineers in college B. College B में मेल इंजीनियर्स हैं 180, हमें डिफरेंस निकालना है, यानी कि 180 और female engineers in the same college, female engineers देखिए 210, इसका जो डिफरेंस है यानी कि 30। आंसर बोलिए, क्लियर? मुझे पूरी उम्मीद है कि इस सेशन को आपने एंजॉय किया होगा। Okay, all the best.